जी हां दोस्तों, 23 दिसंबर साल 2016 को रिलीज़ हुई फिल्म दंगल, ये कुश्ती पर ही आधारित थी। इसमें कहानी दिखाई गई थी कुछ लड़कियों की जो कुश्ती की दुनिया में कैसे आगे बढ़ती है अपने पिता की सहायता से। लेकिन कुश्ती की जब बात आती है दोस्तों, तो इन दिनों सबसे ज़्यादा चर्चाओं में जो मामला चल रहा है वो है सुशील कुमार केस का। तो ऐसे में दोस्तों कुछ तस्वीरें सुशील कुमार और आमिर खान की भी साथ में नजर आई थी। आमिर खान ने लीड रोल में भूमिका अदा की थी दंगल फिल्म में, लेकिन कुश्ती से रिलेटेड इस फिल्म में अगर सुशील कुमार की कोई भूमिका ना रहे तो ऐसा कैसे हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, सूत्रों के मुताबिक यही खबर कुछ सामने आई थी कि कुछ दाव पे सुशील कुमार ने भी इस फिल्म में अपने आजमाते हुए नजर आए थे और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने भी सिखाई थी ताकि ये फिल्म एकदम रियलिटी पर आधारित लगे। और जैसे सुशील कुमार के सामने आमिर खान ने कुछ अपने दाव पेच भी दिखाए तो सुशील कुमार भी आश्चर्यचकित रह गए थे, क्योंकि आमिर खान के अंदर भी काफ़ी स्फूर्ति और दंगल को लेकर बहुत जुनून था। यही कुछ हमें दोस्तों साल 2020 में भी देखने को मिला था, जब सुशील कुमार और आमिर खान एक बार फिर से इन दोनों की आपस में मुलाकात हुई थी। लाल सिंह चड्ढा मूवी की शूटिंग के दौरान मुलाकात हुई थी। तो ऐसे में सुशील कुमार ने अपने Twitter पर आमिर खान के साथ इस मुलाकात की तस्वीर भी शेयर की थी। उन्होंने लिखा था फोटो में जो कैप्शन, उन्होंने लिखा कि आपसे मुलाकात बेहतरीन थी आमिर खान जी, आप हमेशा से ही मोटिवेशनल का जरिया रहे हैं। वहीं आमिर खान ने भी सुशील के ट्वीट को रीट्वीट कर शुभकामनाएं देते हुए लिखा कि सुशील जी, इंस्पिरेशन तो आप हो हम सब के लिए, आपसे मिल के हमेशा बहुत अच्छा लगता है और आपके स्टूडेंट्स को मिलकर भी, परिवार में सभी को मेरा नमस्कार, ऑल the very best. यानी कि दोस्तों दंगल जो कुश्ती पर ही आधारित थी फिल्म, उसमें कहीं ना कहीं सुशील कुमार की भी पर्दे के पीछे बहुत बड़ी भूमिका रही होगी कुछ दाव पेच सिखाने में, क्योंकि अगर पहलवानी और कुश्ती की दुनिया का जब भी नाम सामने आता है तो दो बारी के ओलंपिक पदक विजेता सुशील कुमार का नाम सामने ना आए, ऐसा कैसे हो सकता है। और ऐसे में आमिर खान और सुशील कुमार की मुलाकात और गहरी दोस्ती भी हो गई थी इस फिल्म के दौरान, ताकि इन दोनों ने एक अच्छा काम भी किया था, अच्छा समय भी बिताया था। लेकिन एक ऐसा समय आ चुका है दोस्तों जहां पर आमिर खान अपने शूटिंग की दिनों में काफ़ी व्यस्त हैं, तो दूसरी तरफ जेल की सलाखों के पीछे हैं सुशील कुमार। सागर धनखड़ हत्याकांड मामले में अपराधी साबित नहीं हुए, लेकिन उसके बावजूद भी अभी भी न्यायिक हिरासत में हैं और पुलिस रिमांड भी आगे उनकी जारी रहेगी सूत्रों के मुताबिक। Next9sports की रिपोर्ट।